जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका मेरा YouTube channel Kishan global studies पर। तो साथियों, आप लोगों को मैंने hindivyakaran का क्रिया का चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो गया था और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मैंने प्रोवाइड कर दिया था और पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दिया था, टेलीग्राम में आपको मिल जाएगा, ठीक है साथियों। और वाक्य का भी कंप्लीट हो गया था। अब आप हम पढ़ेंगे चैप्टर थ्री, hindivyakaran का चैप्टर थ्री क्या है, तो शब्द विचार। तो साथियों शब्द विचार क्या है उसका रिलेट थ्योरी भी पढ़ेंगे, थ्योरी पढ़ेंगे और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी क्या पूछेगा उसको भी पढ़ेंगे और टेलीग्राम में इसका हम पीडीएफ भी डाल देंगे। और साथ साथ ही आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो देखिए आज हम पढ़ेंगे शब्द विचार। तो शब्द विचार है क्या, ठीक है। तो देखते हैं कि शब्द विचार क्या है। तो वर्णों के साथ मेल को शब्द कहते हैं। पहले शब्द किसे कहते हैं वो समझ लेते हैं कि वर्णों के साथ जो शब्द, वर्णों के मेल से जो बनते हैं उसे हम शब्द कहते हैं, ठीक है, ठीक है साथियों। उसके बाद विचार में आता है कि शब्द का अर्थ बहुत से वर्णों का आपस में मिलना, लेकिन यह मिलना, यह मिलन ऐसा मिलन ऐसा होना चाहिए जिससे कोई अर्थ निकले। जैसे नमक का अर्थ तो है लेकिन मन, मनक का अर्थ नहीं है। नमक का मतलब क्या, नमक तो कुछ अर्थ है लेकिन मनक मतलब क्या, कुछ नहीं होता है। इसलिए ऐसा शब्द को बनाइए, जोड़ के बनाइए कि उसका कुछ अर्थ हो। जैसे एग्जाम्पल में राम, आम, पानी, जल, इधर उधर, ठीक है साथियों। अब इससे रिलेट पढ़ेंगे कि शब्द विचार जो शब्द जो है वो कितने भेद के होते हैं, शब्द कितने प्रकार के होते हैं। तो व्याकरण ने शब्द के कई आधार पर बांटे हैं, व्याकरण के आधार पर शब्द को कई प्रकार से बांटे गए हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पूछा गया अर्थ देने के आधार पर, अर्थ देने के आधार पर शब्द कितने, शब्द का कितने भेद होते हैं। तो ऑप्शन तो कितने भेद के होते हैं इसमें देखना है कि अर्थ के आधार, अर्थ के आधार पर जो शब्द दिए गए हैं वो होते हैं दो भेद। कौन कौन भेद होते हैं, तो होते हैं सार्थक शब्द और एक होता है निरार्थक शब्द, ठीक है साथियों। तो साथियों देखते हैं सार्थक शब्द क्या होता है, ठीक है साथियों। तो वैसा शब्द जिनका कुछ अर्थ निकलता हो उसे सार्थक शब्द कहते हैं। तो जैसे जलपान, जलपान मतलब कुछ जलपान करना मतलब खाना खाना, उस कुछ अर्थ ही निकल रहा है साथियों, इसलिए जलपान हो गया एक सार्थक शब्द। राम, राम तो नाम हुआ, ये भी शब्द हो गया, तो ये सार्थक शब्द। राम, मोहन, पानी, किताब इत्यादि, ये क्या हो गया मेरे सार्थक शब्द में आएगा, ठीक है साथियों। इससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रिलेट करवाएंगे, ठीक है साथियों, और पूछेगा भी पूछेगा। अब निरार्थक शब्द देख लेते हैं कि ये कैसा है। निरार्थक शब्द में देखेंगे वैसा शब्द जिनका कुछ भी अर्थ ना हो, जैसे मनक, मकल, गर्ग, तो इसका कोई अर्थ ही ना हो तो निरार्थक शब्द में जिसका कोई अर्थ ना हो उसे निरार्थक शब्द कहते हैं। आपको तो माइंड में अच्छी तरह से सेट हो जाएगा, जिसका अर्थ हो उसके सार्थक शब्द, जिसका कोई अर्थ हो उसका हम सार्थक शब्द कहते हैं साथियों, और जिसका कोई अर्थ ना हो उसका हम निरार्थक शब्द कहते हैं। आपको माइंड में अच्छी तरीके से सेट हो चुका होगा। अब आगे बढ़ते हैं।
तो साथियों, यहाँ हम देखेंगे कि बनावट या उत्पत्ति के आधार पर शब्द जो है कितने भेद के होते हैं। इससे पहले हम क्या पढ़े, अर्थ के आधार पर कितने होते हैं, दो, सार्थक और निरर्थक। ठीक है साथियों, अब यहाँ पूछ रहा है बनावट या उत्पत्ति के आधार पर जो शब्द होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो बनावट या उत्पत्ति के आधार पर शब्द जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। तो कौन-कौन होते हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और यौगिक रूढ़ शब्द। ठीक है साथियों, तो हम पहले देखेंगे कि रूढ़ शब्द जो है वो क्या है। वैसे शब्द जिनका टुकड़ा करने पर कोई अर्थ ना निकले और किसी विशेष वस्तु के लिए अर्थ देने के रूप में प्रयोग आ रहे हो उसे रूढ़ शब्द कहते हैं। साथियों, इसमें क्या बोला गया है, कोई शब्द है, ठीक है साथियों, उसको अगर हम टुकड़ा करेंगे, कोई विशेष वस्तु के लिए अर्थ देने के लिए वो कामयाब आ चुका है, तो उसे हम क्या सक-, का, का कह सकते हैं, उसको हम रूढ़ शब्द कह सकते हैं। ठीक है साथियों, जैसे काला, किताब, जग, नल, ताल। ठीक है साथियों, अब देखते हैं यौगिक शब्द क्या है। यौगिक शब्द क्या है कि यौगिक का अर्थ है मिलकर बना हुआ, जब दो शब्द को मिलाकर कोई नया शब्द बनाया जाता है, बनाया जाए और मिलने वाली दो ही, मिलने वाली दोनों ही शब्दों के अर्थ निकले तो ऐसे शब्द यौगिक शब्द कहलाते हैं। तो देखिए भाई, इसको मिला के कैसा शब्द बनाया है, जैसे है, जैसे इसमें एग्जाम्पल में दिया गया है दयावान, तो इसका, इसको मिला के कैसे बनाएंगे, दया जोड़वान, तो दयावान हो गया। जैसे पाठशाला है तो पाठशाला को एक साथ जोड़ के कैसे बनाया यौगिक के अनुसार, तो पाठ जोड़ शाला, पाठशाला। ऐसे ही एग्जाम में आपको क्वेश्चन रिलेट करने को देखने को मिलेगा। ठीक है साथियों, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए, ये थ्योरी है, आपको ऑब्जेक्टिव भी करवाएंगे। ठीक है साथियों, तो ये हो गया यौगिक शब्द। अब देखते हैं, ये हो गया यौगिक शब्द। अब अब आगे देखते हैं यौगिक रूढ़ शब्द क्या है। यौगिक रूढ़ शब्द, यौगिक रूढ़ शब्द क्या है कि वैसे यौगिक शब्द जो किसी विशेष के आधार अर्थ, विशेष के अर्थ में रूढ़ फिक्स हो, मतलब जो किसी विशेष के रूप में रूढ़ जो है वो फिक्स हो, और रूढ़ मतलब योग, योग रूढ़ कहलाता है। जैसे इसके अनुसार इसकी दो शर्त है, यौगिक होना चाहिए और दूसरा रूढ़ भी होना चाहिए। इसका दो शर्त है, योग रूढ़ का दो शर्त है कि यौगिक भी होना चाहिए और रूढ़ भी होना चाहिए। ठीक है साथियों, इसका एग्जाम्पल देखते हैं क्या बोला गया है। जैसे यहाँ पंकज, पंकज शब्द का अर्थ होना चाहिए पक जो है पंक और जो, पंक और जो जो हो गया ये हो गया पक जो हो गया ये हो गया यौगिक, ठीक है, और जो जो हो गया वह रूढ़ हो गया। ठीक है, तो दोनों एक साथ होना चाहिए तभी योग रूढ़ बन सकता है। ठीक है साथियों, और इसका देख लें कीचड़ है, कीचड़ से जन्म लेने वाले कीचड़ से अन्य पौधों घास भूस का भी जन्म होता है, लेकिन सभी को पंकज नहीं कहा जा सकता। इस प्रकार चाहे ही पैंट किसी का कितना भी निकाला हो निकाला हो सभी को लंबोदर नहीं कहा जाता है। ठीक है साथियों, अगर ऐसा क्वेश्चन ऐसा इसमें पूछा जाए कि अगर पैंट किसी का भी कितना भी निकाला हो सभी लंबोदर लंबोदर जो है नहीं हो सकता है। ठीक है साथियों, अब आगे देखते हैं। आगे है साथियों कि स्रोत उद्गम के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं। साथियों पहले मैंने पढ़ा कि अर्थ के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन? सार्थक, निरार्थक। ठीक है साथियों, आपको माइंड में अच्छी तरीके से सेट होएगा। फिर नेक्स्ट पढ़े हम कि बनावट या उक्ति युक्ति के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं, तो वो तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन होते हैं? तो होते हैं रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द, उसके बाद योग रूढ़ शब्द। ठीक है साथियों, अब आगे जो पढ़ना है हमको वो पढ़ना है स्रोत या उद्गम के आधार पर शब्द जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो वो जो होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं। वो कौन कौन होते हैं तो वो देखते हैं। तत्सम शब्द, उसके बाद है तद्भव शब्द, उसके बाद देसी या देशज शब्द, नेक्स्ट है विदेशी या विदेशज शब्द। ठीक है साथियों, तो पहले हम देख लेते हैं तत्सम शब्द क्या है। तो वैसे शब्द जो संस्कृत भाषा से हिंदी में आए हैं, संस्कृत भाषा से हिंदी में आए हैं उसे, लेकिन उनका प्रयोग हिंदी में ही बिल्कुल उसी प्रकार होता है। जैसे मैं देख लेते हैं, जैसे आम्र है, दधी, पल्लव, पत्र, दुग्ध, ग्रीवा इत्यादि दिया गया। ठीक है साथियों, ये तत्सम शब्द का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है तद्भव शब्द क्या है। वैसे शब्द जो संस्कृत भाषा से हिंदी में आए हैं लेकिन उनका प्रयोग हिंदी में थोड़ा बदलकर हो, थोड़ा बदलकर हो रहा हो, उसे तद्भव शब्द कहते हैं। जैसे आम, दूध, पत्ता, गर्दन, पत्थर। नेक्स्ट है देसी या देशज शब्द क्या है। वैसे शब्द जिनका निर्माण अपने देश समाज में ही हुआ है उसे देशज शब्द कहते हैं। जैसे लोटा, धोती, थाली, ये अपने समाज में ही हुआ है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट है विदेशत, विदेशी और विदेशज। तो उसमें क्या बोला गया है, वैसे शब्द जो विदेशी भाषा में हिंदी भाषा में आए हैं, विदेशी से हिंदी भाषा में आए हैं, ठीक है, उन्हें विदेशत, विदेशज या विदेशी शब्द कहते हैं। जैसे मोटर, स्टोर, ग्लास, हिसाज, तकदीर, रिक्शा इत्यादि। ठीक है साथियों, अब नेक्स्ट नेक्स्ट बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट में फिर जो शब्द शब्द को पूछ रहा है किस प्रकार से पूछ रहा है। नेक्स्ट है साथियों कि शब्द को पूछा गया कि व्याकरण के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं। बहुत ही फिर, फिर देखिए साथियों क्या पूछ दिया, व्याकरण के आधार पर शब्द कितने प्रकार के होते हैं। ये ऑब्जेक्टिव से रिलेटेड रहेगा साथियों। ठीक है, तो व्याकरण के आधार पर शब्द जो होते हैं वो कितने भेद के होते हैं, वो दो भेद के होते हैं। कौन कौन? विकारी शब्द और अविकारी शब्द। अब इसमें अविकारी शब्द क्या है उसको देख लेते हैं कि वैसे शब्द जिनमें लिंग, विशेषण, वचन, कारक आदि के कारण बदलाव संभव हो, जो लिंग, वचन, कारक आदि के कारण संभव हो, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं विकारी शब्द। उसका देख लेते हैं, कुछ एग्जाम्पल तो दिया ही होगा। जैसे उसमें दिया है कि उन्होंने विकारी शब्द कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल संज्ञा, विशेषण, लिंग, वचन वाले शब्द जैसे श्रेणी में, जैसे संज्ञा, विशेषण, लिंग, वचन वाले शब्द अगर श्रेणी में आ गए, आते हैं तो हम विकारी शब्द उसको विकारी शब्द कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, अविकारी शब्द क्या है? वैसे शब्द जो किसी भी परिस्थिति में अपने रूप में बदलाव नहीं करते हैं, किसी भी रूप में वो अपने बदलाव नहीं कर सकते हैं, उसे अविकारी शब्द कहा जाता है। जैसे क्रिया, विशेषण, संबंध बोधक, विषयादि बोधक, निपात वाले शब्द इस श्रेणी में आते हैं, जो अपना बदलाव नहीं कर सकता है उसे अविकारी शब्द कर सकते हैं, अविकारी शब्द कहा जा सकता है, ठीक है साथियों। अब नेक्स्ट आगे देख रहे हैं, तो नेक्स्ट आगे है साथियों कि प्रयोग के आधार पर शब्द के भेद। प्रयोग के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं, ठीक है साथियों। तो प्रयोग के आधार पर शब्द तीन, तीन प्रयोग के आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं। तो कौन कौन होते हैं? पहला है तकनीक, दूसरा है अर्ध तकनीक, तीसरा है सामान्य शब्द। तो पहला देखते हैं कि तकनीकी जो है क्या है। वैसे शब्द जिनका प्रयोग पूर्ण रूप से तकनीक वाले क्षेत्र के लिए होता है, पूर्ण पूर्ण रूप से तकनीक वाले क्षेत्र के लिए होता है, उसे तकनीकी शब्द कहते हैं। जैसे टायरिंग, ब्रेक, ब्रिस्ट, ब्राइस्ट, एक रिंग आदि। इन शब्दों का कुछ तो गाड़ी के क्षेत्रों में गाड़ी गाड़ी के क्षेत्रों से संबंध रखते हैं और कुछ कंप्यूटर के क्षेत्रों से, तो उसे हम तकनीकी कहते हैं। जैसे गाड़ी का ब्रेक हो गया, कंप्यूटर है, उस सबको हम तकनीकी बोलते हैं, इसलिए उसको उसको इसलिए उसको तकनीकी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है अर्ध तकनीकी क्या है। वैसे शब्द जिनका प्रयोग तकनीकी और सामान्य दोनों क्षेत्रों में किया जा सके उसे अर्ध तकनीकी कहते हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल में इसका देख लेते हैं, जैसे बल, सुरक्षा बल, फिर है बल सुरक्षा बल, मतलब बल दोनों समान। जैसे मान लीजिए गाड़ी का चक्का उठाना है तो बल लगेगा और चक्का को उसमें लगा देना है गाड़ी में, ठीक है। तो गाड़ी लगा के आगे अगर पैसेंजर को ढोएंगे तो उसमें सुरक्षा का काम हुआ ना, तो वही बोल रहा है अर्ध तकनीक, मतलब बल, मतलब वैसा शब्द जिनका प्रयोग तकनीकी और सामान्य दोनों क्षेत्र में हो उसे अर्ध तकनीकी कहते हैं, ठीक है साथियों। नेक्स्ट है, नेक्स्ट बोला गया सामान्य शब्द क्या है। वैसे शब्द जिनका प्रयोग पूर्ण रूप से सामान्य अर्ध के रूप में अर्ध रूप के अर्ध के रूप में प्रयोग में है प्रयोग में है उसे कहते हैं सामान्य शब्द कहेंगे। जैसे पानी असमान, पेड़ पौधा आदि जो है वो सब क्या असामान्य शब्द है, ठीक है साथियों। नेक्स्ट है नेक्स्ट में पूछ रहा है कि वाक्य प्रयोग की दृष्टि से शब्द के कितने भेद हैं, मतलब प्रयोग मतलब वाक्य प्रयोग की दृष्टि से शब्द के भेद कितने हैं? तो वाक्य प्रयोग की दृष्टि से शब्द के आठ भेद हैं। तो कौन कौन है? संज्ञा, क्रिया, क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, उसके बाद है मतलब संज्ञा है, उसके बाद सर्वनाम है, उसके बाद क्रिया है, उसके बाद विशेषण, उसके बाद क्रिया विशेषण, उसके बाद संबंध बोधक, उसके बाद समुच्चय बोधक, उसके बाद विस्मयादि बोधक। ठीक है साथियों, तो एक एक करके देखते हैं आगे फिर, मतलब ये वाक्य प्रयोग की दृष्टि से जो शब्द शब्द है वो कितने प्रकार का है? तो आठ प्रकार। ठीक है साथियों, अब आगे देखते हैं कितने प्रकार से पूछा गया, किस प्रकार से पूछा गया। ठीक है साथियों, नेक्स्ट है अर्थ प्रयोग की दृष्टि से शब्द के भेद। अर्थ प्रयोग की दृष्टि से शब्द के भेद, तो कितने भेद होते हैं? अर्थ प्रयोग की दृष्टि से शब्द के कितने भेद होते हैं? तो इस इस आधार पर शब्द के चार भेद होते हैं। इस आधार पर जो है वो शब्द के चार भेद होते हैं। कौन कौन होते हैं? वो है एकार्थक, एकार्थी शब्द, अनेकार्थक शब्द, और नेक्स्ट है पर्यायवाची शब्द, और आगे तीसरा चौथा है वीरितार्थक शब्द। ठीक है साथियों, तो पहले देख लेते हैं एकार्थी शब्द क्या है। एकार्थी शब्द क्या है? तो वैसे शब्द जो एक ही अर्थ देते हैं उसे एकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे वाहन, पहाड़, जानवर, एक ही शब्द निकलता है उसको एकार्थी शब्द कहते हैं। अनेकार्थी शब्द किसको कहते हैं? नेक्स्ट है अनेकार्थी शब्द किसे कहते हैं? तो बोला है वैसा शब्द जो एक सामान्य से ज्यादा अर्थ देते हैं उन्हें अनेकार्थी शब्द कहते हैं। एक एक सामान्य से ज्यादा दे उसे क्या कहते हैं? अनेकार्थी शब्द। जैसे देख का, जैसे कर है, ठीक है, कर है तो इसका अनेकार्थी शब्द हाथ, टैक्स, शुड, अर्थ है धन, मतलब के लिए, हरि, विष्णु, बंदर, शेर, ईश्वर। ठीक है साथियों, इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसे पूछेगा वो भी रिलेट करेंगे। ठीक है, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। अब आगे देखते हैं, इसका चार प्रकार बोला है, दो प्रकार हुआ, तीसरा में क्या बोला है। नेक्स्ट है, तीसरा है पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द क्या है? वैसे शब्द जो किसी शब्द से मिलता जुलता अर्थ देते हैं उसे पर्यायवाची शब्द कहते हैं। जैसे सूरज, तो दिनकर, दिवाकर, भास्कर, सूर्य। ठीक है साथियों, जैसे चंद्रमा है, चांद, शशि, इंदु, विषु, सोम। पर्यायवाची शब्द का मतलब एक, मतलब जो किसी शब्द का मिलता जुलता अर्थ दे उसे क्या कहते हैं? पर्यायवाची शब्द। ठीक है साथियों, अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट है विपरीत विपरीतार्थक शब्द क्या है? विपरीतार्थक शब्द क्या है? तो जिसका विपरीत हो, तो मतलब किसी शब्द के विपरीत अर्थ देने वाले शब्द विपरीतार्थक शब्द कहलाता है। तो देखते हैं इसका क्या दिया गया है। तो इसका विपरीतार्थक शब्द है अच्छा का बुरा, आना का जाना, इलोक का परलोक, राजा का रंग, कृत्रिम का प्राकृतिक, यहाँ का वहाँ, रात्रि का दिवा, रात्र का दीन, ईश्वर का नर्क, जनता का जनहू। ठीक है साथियों, तो ये टोटल जो आपको कराया ये थ्योरी था। ठीक है साथियों, अब इससे रिलेटेड जो शब्द से, शब्द वाक्य से जो पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वो रिलेट कराएंगे। ठीक है साथियों, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। चलिए तब इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए इसका पहला और फर्स्ट सवाल है ऑब्जेक्टिव की, क्या पूछा गया, अचार का विपरीतार्थक शब्द क्या है। साथियों नाम सुनते ही आप लोग को लगता है जी में पानी आ गया होगा। ठीक है साथियों, कि अचार का विपरीतार्थक जो शब्द है वो क्या है। ऑप्शन ए नंबर है व्यक्त विचार, ऑप्शन नंबर बी है अनाचार, ऑप्शन नंबर सी है लंपटता, ऑप्शन नंबर डी है दुष्टता, दुष्टता। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों अचार का विपरीतार्थक शब्द जो हो जाएगा अनाचार हो जाएगा। बी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है साथियों, वीडियो में अंत तक बने रहिए। ठीक है, इसका जितना भी ऑब्जेक्टिव रिलेट होगा मैं पार्ट वन पार्ट टू में डिवाइड करके जितना भी पार्ट वन पार्ट में होगा आपको डिवाइड करके प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है साथियों, तो वीडियो आप रोज देखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्ष का सही विलोम क्या है। हर्ष जो है उसका सही विलोम क्या है, विषाद, खेद, वेदना, वेदना, और दूसरा है दुख। तो इसका करेक्ट आंसर ए नंबर हो जाएगा, विषाद करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसारण का विलोम शब्द है क्या है। प्रसारण का विलोम शब्द क्या है। ए नंबर प्रतिपादन, बी नंबर आरक्षण, सी नंबर आकुंचन, डी नंबर सदर्शन। तो प्रसारण का विलोम शब्द है आकुंचन, सी नंबर करेक्ट आंसर। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से राजा का विलोम नहीं है। ऑप्शन ए रानी, बी रंग, सी सेना, डी प्रजा। तो राजा का विलोम नहीं है, कौन चीज नहीं है, तो सेना, C number correct. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्मूलन का विलोम है। उन्मूलन का जो विलोम है वो क्या है। ऑप्शन ए है अवमूलन, ऑप्शन बी विश्लेषण, ऑप्शन सी रोपण, ऑप्शन डी संश्लेषण। तो उन्मूलन, उन्मूलन का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा सी नंबर रोपण, सी नंबर करेक्ट आंसर। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन, उमी, उमिलन, उमिलन का विपरीतार्थक शब्द है। उमिलन का जो है विपरीतार्थक शब्द क्या है। ऑप्शन ए है अवमिलन, ऑप्शन बी सुमेलन, ऑप्शन सी अनुमिलन, ऑप्शन डी निमिलन। ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, निमिलन, डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकृत शब्द का विलोम है। अधिकृत शब्द का विलोम क्या है। ऑप्शन नंबर ए अनाधिकृत, ऑप्शन बी है अनधिकृत, ऑप्शन नंबर सी है अनाधिकारिक, ऑप्शन डी है प्राधिकृत। तो ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, अनधिकृत, बी नंबर करेक्ट आंसर। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुलोम शब्द का विलोम है। अनुलोम शब्द का विलोम क्या है? ऑप्शन नंबर ए है सुलोम, ऑप्शन नंबर बी प्रतिलोम, ऑप्शन नंबर सी अनुलोम, ऑप्शन नंबर डी अवलोम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर, अनुलोम का जो विलोम शब्द है साथियों बी नंबर प्रतिलोम, बी नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधु का विलोम शब्द है। साधु का विलोम शब्द क्या है? ऑप्शन ए है साधुनी, ऑप्शन बी सन्यासिनी, ऑप्शन सी साध्वी, ऑप्शन डी असाधु। तो साधु का विलोम शब्द है असाधु, डी नंबर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम युक्त त्रुटिपूर्ण है? त्रुटिपूर्ण। ऑप्शन ए है अपेक्षा, अपेक्षा उपेक्षा, ऑप्शन नंबर बी अंग्रे, अंग्रेज अनुज अग, अग्रज अनुज, ऑप्शन नंबर सी है उनज अवगत, ऑप्शन नंबर डी है आदान प्रदान। ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट आंसर है साथियों, उन्नत अवगत, उन्नत अवगत, सी नंबर जो है वो करेक्ट है। ठीक है साथियों, वीडियो में अंत तक बने रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विग्रह का विलोम है। विग्रह का विलोम क्या है? ऑप्शन नंबर ए है संधि, ऑप्शन नंबर बी है अविग्रह, ऑप्शन नंबर सी है आग्रह, ऑप्शन नंबर डी है ग्रहण। तो ऑप्शन नंबर विग्रह का जो विलोम है वो है ए नंबर करेक्ट आंसर, संधि विग्रह का संधि विलोम शब्द है ए करेक्ट। नेक्स्ट है अनुरक्त, अनुरक्त का विलोम शब्द क्या है? ऑप्शन ए विराम, ऑप्शन बी विरक्ति, ऑप्शन नंबर सी तिरुभाव, ऑप्शन नंबर डी समशक्ति। तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा विरक्ति, B number correct. Next question है, संकीर्ण का विपरीतार्थक है। संकीर्ण का जो विपरीतार्थक शब्द है वो क्या है? संक्षेप है, विस्तार है, विकिरण है, उसके बाद है डी नंबर विस्तार, विस्तीर्ण, विस्तीर्ण है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर विस्तीर्ण, डी नंबर करेक्ट है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट है अभिज्ञ, अभिज्ञ का विलोम है। अभिज्ञ का विलोम क्या है? अभिज्ञ का जो विलोम है वो क्या है? ऑप्शन ए है अज्ञ, ऑप्शन बी तज्ञ, ऑप्शन सी प्रज्ञ, ऑप्शन डी चतुर। ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा अज्ञ, अभिज्ञ का विलोम है अज्ञ, ए नंबर करेक्ट है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्थ का विलोम है। अर्थ का विलोम शब्द क्या है? ऑप्शन नंबर ए है पूर्ण, ऑप्शन नंबर बी समाज समास, ऑप्शन नंबर बी जो समास, ऑप्शन नंबर सी इति, ऑप्शन नंबर डी खत्म। अर्थ का विलोम है इति, सी नंबर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गलत विलोम शब्द युग्म कौन है? ऑप्शन ए है प्रवेश नवेश, ऑप्शन बी है मुख वाचल, ऑप्शन नंबर सी है भूत भविष्य, ऑप्शन नंबर डी पुरस्कार तिरस्कार। तो ऑप्शन नंबर जो ए जो है वो करेक्ट आंसर है, प्रवेश नवेश, ए नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख का विपरीतार्थक शब्द क्या है? मुख का विपरीतार्थक शब्द क्या है? ऑप्शन नंबर ए है अल्पभाषी, ऑप्शन नंबर बी वाचल, ऑप्शन नंबर सी मृदुल मृदुभाषी, ऑप्शन नंबर डी है कटुभाषी। ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा वाचल, बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्सिंग शब्द का विलोम क्या है? नर्सिंग शब्द का विलोम क्या है? ऑप्शन नंबर ए है सात्विक, ऑप्शन नंबर बी कल्पता, ऑप्शन नंबर सी कृत्रिम, ऑप्शन नंबर डी है जलील। तो नर्सिंग शब्द का जो विलोम शब्द है साथियों वो हो जाएगा सी नंबर कृत्रिम, सी नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निषिद्ध शब्द का विलोम क्या है? ऑप्शन ए है विहित, ऑप्शन बी है संदिग्ध, ऑप्शन नंबर सी अनुपयोग, ऑप्शन नंबर डी प्रतिबंधित। तो option number A correct answer हो जाएगा, विहित करेक्ट ए हो जाएगा। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आचार का विलोम क्या है? आचार का विलोम क्या है? ऑप्शन ए अनाचार, ऑप्शन बी अनाचार, ऑप्शन नंबर सी अत्याचार, ऑप्शन नंबर डी विचार। तो आचार का जो विलोम है वो है अनाचार, बी नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वाधीन का विलोम है क्या है? ए नंबर गुलाम, ऑप्शन बी अधीन, ऑप्शन सी पराधीन, ऑप्शन डी परतंत्र। तो स्वाधीन का जो विलोम शब्द है वो क्या है? पराधीन, सी नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जन, अर्जन का, अर्जन शब्द का विलोम क्या है? अर्जित, ऑप्शन बी व्यन, ऑप्शन सी अमृत, ऑप्शन डी अनर्थ। ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट आंसर है, व्यन, बी नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवेशित शब्द का विलोम है। आवेशित शब्द का विलोम क्या है? ऑप्शन नंबर ए अनावेशित, ऑप्शन नंबर बी अनावृष्ट, ऑप्शन नंबर सी अनावृत, ऑप्शन नंबर डी अनाश्रित। तो अनावेशित शब्द का विलोम है अनावेशित, ए नंबर करेक्ट आंसर है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से अश्लील शब्द का विलोम क्या है? ऑप्शन नंबर ए श्लील, श्लील, ऑप्शन नंबर बी दुश्लील, ऑप्शन नंबर सी विश्लील, ऑप्शन नंबर डी कुश्लील। तो अश्लील शब्द का विलोम शब्द है श्लील, ए नंबर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें अनुग्रह शब्द का विलोम है। अनुग्रह शब्द जो है उसका विलोम क्या है? आग्रह, बी संग्रह, सी ग्रहण, डी विग्रह। तो अनुग्रह का संबंध है डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, विग्रह डी करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चातायत, पश्चातायत, पश्चातायत शब्द का विपरीतार्थ क्या है? पश्चातायत शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या है? ऑप्शन नंबर ए है परिकृष्ट, ऑप्शन नंबर बी पारदर्शी, ऑप्शन नंबर सी पौर, पौरस्त्य, पौरस्त्य, ऑप्शन नंबर डी पुलस्त। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पौर सत्य, पौर सत्य, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रभावी का विलोम नहीं है? ऑप्शन ए है अप्रभावी, ऑप्शन नंबर बी निष्प्रभावी, ऑप्शन नंबर सी अप्रयुक्त, ऑप्शन नंबर डी प्रभाव शून्य। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रभावी का विलोम नहीं है, वो हो जाएगा अप्रयुक्त, सी नंबर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रच्छन्न, प्रच्छन्न शब्द का विलोम क्या है? ऑप्शन ए है प्रत्यक्ष, ऑप्शन नंबर बी प्रतिपन्न, ऑप्शन नंबर सी अप्रतिबंध, ऑप्शन नंबर डी गौण। तो प्रतिच्छन्न शब्द का अर्थ है प्रतिपन्न, बी नंबर करेक्ट आंसर। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कथित शब्द का विलोम क्या है? एक ए नंबर कथ्य, ऑप्शन नंबर बी अकथ्य, ऑप्शन नंबर सी अकथित, ऑप्शन नंबर डी कथनी, कथनीय। ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट आंसर है अकथित, C number correct. Next question है अस्थावर, अस्थावर का विलोम शब्द क्या है? ऑप्शन नंबर ए है सचल, ऑप्शन नंबर बी चंचल, ऑप्शन नंबर सी चेतन, ऑप्शन नंबर डी जगम, ऑप्शन नंबर डी जगम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी जगम हो जाएगा। अस्थावर शब्द का विलोम क्या है? जगम, करेक्ट डी हो जाएगा। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रतिकूल का विपरीतार्थक शब्द क्या है? नेक्स्ट ऑप्शन है समान, ऑप्शन बी है प्रतिदर्श, ऑप्शन नंबर सी अनुकूल, ऑप्शन नंबर डी है अनुसार। तो प्रतिकूल का हो जाएगा प्रतिकूल, प्रतिकूल का विलोम हो जाएगा अनुकूल, सी नंबर करेक्ट। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है अनिवार्य का विलोम शब्द क्या है? निवारणीय, ऑप्शन नंबर बी ऐच्छिक, ऑप्शन नंबर सी अनाक्षिक, ऑप्शन नंबर डी आवश्यक। तो निवारण शब्द का विलोम क्या है साथियों? तो ऐच्छिक हो जाएगा, B number correct. Next question है चित्रं, चित्रंतन, चितरंजन नहीं है, चित्रंतन, चित, चीर रतन, चीर रत्न का विलोम शब्द है, चीर रत्न का विलोम शब्द क्या है? ऑप्शन नंबर ए है नस्वर, ऑप्शन नंबर बी अचिंतन, ऑप्शन नंबर सी अचर, ऑप्शन नंबर डी अचेतन। तो इसका करेक्ट आंसर है नरस्वर, ए नंबर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उक्त शब्द का विलोम क्या है? ऑप्शन ए है अनुक्त, ऑप्शन नंबर बी है उपयुक्त, ऑप्शन नंबर डी अनुपयुक्त, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त। तो उक्त शब्द का विलोम है ए नंबर अनुक्त, ए नंबर करेक्ट आंसर। ठीक है साथियों।